Hello everyone, welcome to our channel library affairs. So ये बेटा आपकी BLI 227 का ASSIGNMENT की वीडियो है। ये उन बच्चों के लिए ASSIGNMENT है जो जुलाई 23 में एडमिशन ले चुके हैं या जैन 24 में एडमिशन लेंगे, तो वो ये ASSIGNMENT देख के बना सकते हैं। इस ASSIGNMENT में बहुत ध्यान रखना है आपको। ये 227 का ASSIGNMENT है, मतलब कि ये आपका डीडीसी और ये जो आप ASSIGNMENT बनाएंगे इसमें आपको डीडीसी कैटलॉगिंग करनी है, तो उसके लिए क्लासिफिकेशन करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो बेसिक है इसका, जो बॉक्स आप बनाते हैं वो बॉक्स आपको बहुत ध्यान से बनाने हैं, उसमें बहुत ध्यान से लिखना है। जो जहाँ पे जैसा लिखा हुआ है, जैसे डॉट्स लगे हुए हैं, जहाँ कॉमा लगा हुआ है, जहाँ कोलन लगा हुआ है, जहाँ से जो लिखा गया है वो आपको वैसा ही एग्जैक्ट डिट्टो कॉपी करना है। आप अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं कर सकते हैं। बॉक्स आपको फाइव बाई थ्री इंचेस के ही बनाने हैं, तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा, because ये एक डीडीसी का ASSIGNMENT है। और डीडीसी जब हम कैटलॉगिंग जो क्लासिफिकेशन करते हैं, जो कार्ड्स बनाते हैं, उसमें हम इसी फॉर्मेट को यूज़ करते हैं इन the library. तो आपका ASSIGNMENT यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, आप बहुत ध्यान से बनाएंगे। इस ASSIGNMENT की, ओनली इस ASSIGNMENT की अगर आपको पीडीएफ चाहिए, कंप्यूटराइज्ड पीडीएफ, तो आप मुझे टेलीग्राम पे मैसेज करिए। मैं वहाँ पर अपने TELEGRAM CHANNEL पे, library Affairs का जो TELEGRAM CHANNEL है, वहाँ पे मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर दूँगी जब आप मुझे मैसेज करेंगे। ठीक है। बाकी जो असाइनमेंट्स हैं उनकी पीडीएफ एक्चुअली मेरे पास नहीं है, because वो किसी स्टूडेंट के असाइनमेंट्स हैं। इसकी आपको कंप्यूटराइज्ड पीडीएफ मिल जाएगी, वो भी आपको टेलीग्राम पे मुझे मैसेज करना पड़ेगा, तब मैं वहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दूँगी। यहाँ पे HANDWRITTEN मैं आपको ASSIGNMENT दिखा रही हूँ कि कैसे लिखना है। ठीक है, तो मैं धीरे धीरे स्क्रॉल करती जा रही हूँ, आप देखते जाइए। ये देखिए, यहाँ से आपका कैटलॉगिंग शुरू है, पार्ट टू से कैटलॉगिंग स्टार्ट है। आपको इसी तरीके से सेम जैसे बॉक्स बना हुआ है, जो फर्स्ट लाइन से लिखा गया है, जो सेकेंड लाइन से लिखा गया है, एज it is जैसा लिखा है वैसा ही आपको लिखना है। ठीक है, इसमें आप कोई भी अपनी तरफ से चेंजमेंट नहीं करेंगे। बॉक्स का साइज़ मैंने बता दिया है, फाइव बाई थ्री इंचेस का बॉक्स, सेंटीमीटर में ट्वेल्व पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर में। ठीक है, चाहे आप इंचेस में बना लीजिए चाहे सेंटीमीटर में बना लीजिए, ऑल डायमेंशंस are same.
बाकी आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, यूट्यूब पे कमेंट कर सकते हैं, यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। आपकी कोई भी प्रॉब्लम होगी तो वो मैं सॉर्ट कर दूँगी, ठीक है। और टेलीग्राम पे आप मुझे अदर किसी भी टॉपिक के ऊपर आपको कोई भी क्वेरी है, BLIS course में कोई भी क्वेरी है, तो आप मुझे वहाँ पे मैसेज करके अपनी क्वेरी को पूछ सकती हैं, ठीक है। जैसा ASSIGNMENT बना है वैसा ही आपको बनाना है। ये बार बार मैं आपको याद दिला रही हूँ और ये बार बार आप अपने माइंड में भी रखिए, ठीक है। थोड़ी सी भी मिस्टेक इसमें आपकी जो है वो आ, नहीं चलेगी, because ये याद रखिएगा ये रिटर्न ASSIGNMENT नहीं है, ये एक डीडीसी का ASSIGNMENT है जिसमें ये कैटलॉगिंग कार्ड्स बनते हैं और मार्क 21 की एंट्री करी जाती है। ये आपका टाइटल है, जहाँ से मेन एंट्री है, ये आपके कैटलॉगिंग कार्ड्स हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा। आ, मैं मान सकती हूँ कि कुछ चीज़ें बहुत छोटी लिखी होंगी क्योंकि आ, वो उसी फॉर्मेट में लिखना होता है, तो कुछ चीज़ें छोटी लिखी हो सकती हैं जो बहुत माइनर होती हैं, जो आपको छोटा छोटा हो सकता है क्लियर ना दिखाई पड़े। तो उसके लिए मैंने आपको बता दिया है कि आप मुझे व्हाट्सएप सॉरी टेलीग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। वहाँ पे आपको मैं इसका जो कंप्यूटराइज पीडीएफ होता है मैं आपको वहाँ पे प्रोवाइड कर दूँगी, आप वो देख के आराम से बना सकते हैं, लेकिन सिर्फ इसका मिलेगा, ये ध्यान रखिएगा। और अगर वीडियो क्लियर नहीं है तो वीडियो की जो जो राइट हैंड टॉप पे जो थ्री डॉट्स होते हैं, आप उसमें क्लिक करके क्वालिटी ऑप्शन पे क्लिक करके एडवांस पे क्लिक करके आप क्वालिटी को seven twenty P one zero eight zero P पे इंक्रीज़ कर लीजिए, आपको वीडियो एकदम हंड्रेड परसेंट क्लियर दिखाई पड़ेगा। यहाँ पे देखिए जैसे कुछ बहुत स्मॉल में लिखा हुआ है, तो मान सकती हूँ मैं कि हो सकता है कि कुछ लोगों को ना क्लियरली विजिबल हो, तो उसका सोल्यूशन मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, उसके लिए आपको टेंशन लेने की नीड एकदम नहीं है। बाकी आप अपने असाइनमेंट्स अच्छे से बनाइए, ध्यान से बनाइए, नीट एंड क्लीन बनाइए। कार्ड्स का साइज़ भी मैंने बता दिया है आपको, तो कार्ड्स उसी साइज़ के बनेंगे। जो स्मॉल कार्ड्स हैं, मतलब जो बॉक्सेस बने हुए हैं, इनको कार्ड्स बोलते हैं हम। ये जो कार्ड्स का साइज़ है ये आपका फाइव बाई थ्री इंचेस का ही बनेगा, ठीक है। ये जो बड़ा वाला बॉक्स है, ये वाला जो मार्क ट्वेंटी वन का है, ये आप अपने साइज़ से आ, बड़ा या छोटा कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, जितने जितने में भी आपका आ जाए। लेकिन ये जो छोटे बॉक्सेस हैं, ये जो छोटे छोटे कार्ड्स हैं, ये जैसे जिसमें मेन एंट्री या एडेड एंट्री लिखी हुई है, ये आपको एक फिक्स्ड साइज़ का ही बनाना है।
तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ अपने ग्रुप्स में शेयर करिए, library Affairs को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, एंड टेलीग्राम पे हमसे ज़रूर जुड़िए, हमारी फैमिली library Affairs की फैमिली में ज़रूर जुड़िए। Okay everyone, thank you, we will meet in our next video. Thank you everyone, bye bye.